दोस्तों अगर आप truecaller यूज़ करते हो और आपके प्रोफाइल पर कुछ इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर एक नाम बहुत ही नॉर्मली शो हो रहा है और दूसरा नाम जो है ब्रैकेट के अंदर शो हो रहा है। तो अगर आपकी प्रोफाइल पर भी ऐसा शो हो रहा है और आप चाहते हो ब्रैकेट वाला नेम को अपने फ़ोन से रिमूव करना या फिर कोई दूसरा पर्सन ना दिखे उसके भी फ़ोन से रिमूव हो जाए, तो कैसे करना है आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से इस ब्रैकेट वाले नेम को चेंज कर पाएंगे या फिर रिमूव कर पाएंगे। तो कृपया आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना और उसके बाद आप इस ट्रिक को अपने फ़ोन पर अप्लाई करना। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे इस वीडियो को यहाँ से शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो, वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों truecaller में से Bracket Name को हटाने के लिए आपको दो स्टेप्स फॉलो करना होगा, जो कि कंप्लीट इस वीडियो में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। आप वीडियो के किसी भी पार्ट को मिस मत करना। सबसे पहले आप अपने फ़ोन पर आइए, आने के बाद अपने फ़ोन की डाटा कनेक्शन को ऑन कीजिए। ऑन करने के बाद आपको truecaller एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऊपर की राइट कॉर्नर पर दिख जाएगा थ्री डॉट, तो इसके ऊपर टैप कीजिए। टैप करने के बाद आपको सबसे नीचे दिख जाएगा सेटिंग्स का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स पर लेके आ जाएगा और नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा प्राइवेसी सेंटर का, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्ट नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है डीएक्टिवेट my account, ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बॉक्स टिक करना होता है, जैसे कि आपको तीन बॉक्स यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, तो ये तीनों बॉक्स को आपको टिक कर देना है और नीचे में आपको दिख जाएगा येस कंटिन्यू का ऑप्शन, तो आपको येस कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर कोई भी एक रीजन सिलेक्ट करने के लिए बोलेगा, तो तीन नंबर ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर सकते हो, I don't want Truecaller to show my name, ठीक है, तो इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आपको फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर दिख जाएगा प्लीज अकाउंट डीएक्टिवेशन, ठीक है, तो यहाँ पर ये शो होने के बाद आपको नीचे में डीएक्टिवेट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और आपका जो truecaller अकाउंट है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा। अभी जो सेकंड स्टेप है वो ध्यान से देखिए, तो आपको कर देना है यहाँ से बैक। बैक करने के बाद अपने फोन की क्रोम ब्राउजर एप्लीकेशन को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद ऊपर की तरफ आपको सर्च बार दिख जाएगा, तो इसके ऊपर टैप कीजिए। टैप करने के बाद आपको यहाँ पर truecaller अनलिस्ट लिख के सर्च करना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो सबसे ऊपर आपको एक वेबसाइट देखने के लिए मिल जाएगा truecaller की तरफ से अनलिस्ट फोन नंबर का, तो इसके ऊपर टैप कीजिए। टैप करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा no I want to unlist, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, तो इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल कीजिए। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर बोलेगा आपका जो भी फोन नंबर है वो डालने के लिए विद कंट्री कोड के साथ, तो यहाँ पर आप ध्यान रखिए जो भी आपका फोन नंबर है वो डालिए, पर उससे पहले आपको कंट्री कोड डालना होगा और उसके बाद I am not robot पर टिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पर टिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दो क्वेश्चन मांगेगा, तो आपको येस कर देना है दोनों पर। येस करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको बोलेगा कि Truecaller shows the wrong name for my number, change my name, ठीक है, तो यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन पर टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आना है। आने के बाद अनलिस्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, तो इसके ऊपर टैप कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर टैप करेंगे तो आपके सामने एक पॉपअप आ जाएगा जहां पर बोलेगा कि ट्वेंटी आवर्स के अंदर आपका जो भी truecaller name है वो अनलिस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये काम करने के बाद आपको यहाँ से कर देना है बैक और 24 आवर्स के बाद आपको अपने फोन की truecaller एप्लीकेशन को दोबारा ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप अपने truecaller आईडी को न्यूली क्रिएट कीजिए और उसके बाद आप जो भी नाम रखना चाहते हो वो रख दीजिए। दोबारा आपका जो पुराना वाला ब्रैकेट नेम है वो शो नहीं होगा। तो इसी तरह से आपको अपने ब्रैकेट नेम को रिमूव करना है। कैसा लगा ये इन्फॉर्मेशन आप कमेंट में जरूर बताइए और इसी रिलेटेड और भी हेल्पफुल वीडियोस पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। Thank you for watching.